नमस्कार मित्रों, आप सभी का Kuch Baate Waate में स्वागत है दोस्तों। आप सभी से निवेदन है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो कृपया like, share, subscribe and comment करना ना भूलें। तो दोस्तों, Congress ke liye Israel-Hamas ka yudh या फिर इसराइल और पैलेस्टीन का युद्ध जो है एक तरह से गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। ठीक है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी क्या है, उसमें गोल्डन है क्या, गोल्ड क्या है? तो गोल्ड है वो मुस्लिम वोट्स। ठीक है, आइए एक चीज़ समझने की कोशिश करते हैं कि ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी Congress ke liye क्यों बन सकती है। उसके पीछे कुछ कारण है दोस्तों। दोस्तों, सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि भारत की आज़ादी के बाद से Congress को हरदम से मुस्लिमों का एक वोट मिलता रहा है, मैक्सिमम वोट उन्हीं को मिला है। ठीक है, और जो, जो मुस्लिम वोट्स Congress को कभी नहीं मिलते थे, ठीक है, आज़ादी के बाद से वो उन्हें मिलने लगे। ठीक है, तो लेकिन धीरे-धीरे आगे चल के क्या हुआ कि जैसे-जैसे मुस्लिम वोटर्स को Congress का अल्टरनेटिव मिल, मिलने लगा, Congress को, Congress के वोट्स जो है कम होने लगे। ठीक है, आइए देखते हैं कुछ स्टेट्स के हिसाब से। UP में बसपा और समाजवादी पार्टी Congress की एक अल्टरनेटिव बनी और पूरा का पूरा जो वोट बैंक था मुस्लिमों का वो शिफ्ट हो गया समाजवादी पार्टी में, मेजॉरिटी समाजवादी पार्टी में गया और वहाँ से जो कुछ थोड़ा बहुत नाराज़ होके निकले वो आए आपके बसपा के पास। उसी की तरह से आप बंगाल में चले जाइए, बंगाल में स-, जब तक CPM सत्ता में थी तो मुस्लिमों का वोट जो है CPM को मिलता रहा। उसी के साथ साथ जब CPM सत्ता से बाहर गई तो ममता बनर्जी और उनकी पार्टी TMC को मिला। Bihar mai Lalu Prasad Yadav को, अ, मुस्लिम वोट्स मिलते हैं। ठीक है, उसी के साथ साथ अगर आप दूसरे जगह भी देखें, आप जम्मू एंड कश्मीर की बात ले लीजिए, वहाँ पे National Conference और, अ, PDP Mehbooba Mufti की पार्टी है, उनको हरदम उनको मेजॉरिटी जो वोट्स हैं मुस्लिमों के वो उनके, उनको जाते हैं। ठीक है, उसी तरह से आप, अ, केरला में देख लीजिए, केरला में वहाँ पे, अ, मुस्लिम लीग है, इंडियन मुस्लिम लीग है। ठीक है, आसाम में आप देख लीजिए, वो आपका जो एक, अ, क्या नाम है उनका नाम है भूल गया, वहाँ पे एक, अ, इस्लामिक पार्टी है, उनको वहाँ पे उनको वोट्स मिलने लगे हैं। ठीक है, आसाम में तो इनफैक्ट सत्ता से बाहर भी इसलिए हुए क्योंकि मुस्लिमों का जो वोट है वो बट गया, Congress और जो दूसरी पार्टी है उनका नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, बदरुद्दीन और सब कुछ ऐसी पार्टी का नाम है। ठीक है, और पिछले कुछ समय, पिछले 5-6 सालों से मैं ये देख रहा हूँ कि Owaisi की पार्टी AIMIM जो है उसको पूरे भारत में छोटे-छोटे जगह पे उनको काफ़ी अच्छी सफलता मिली है। तो मेरा खाली ये कहने का मतलब था कि जहाँ पे Congress का अल्टरनेटिव है, मुस्लिमों ने Congress को वोट ना देकर दूसरी अल्टरनेटिव को वोट दिया है।
लेकिन अभी कुछ सालों में क्या, अभी अभी कर्नाटक के अभी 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 जो इलेक्शंस हुए हैं, वहाँ पे कर्नाटक में मुस्लिमों का वोट भर भर कर Congress को मिला है। और Congress को उस जीत के बाद से, कर्नाटक में जीत के बाद से लग रहा है कि वो जो है दूसरे सब जगह पे, दूसरे जगह पे भी उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी है। और ये जो इसराइल और पैलेस्टीन का इश्यू है, उसके बारे में वो उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी लेकर आया है। देखिए, azadi ke baad se Congress का इतिहास रहा है कि उसने muslim वोटों के लिए hardam se पैलेस्टीन का साथ दिया है और और इसराइल को hardam se नज़रअंदाज किया है। उसी पॉलिसी के तहत आज जो है Congress ने पैलेस्टीन को फुल सपोर्ट दिया है। आप ये भी देखिए कि जब ये सैटरडे को चालू हुआ ये युद्ध, ठीक है, उनका जो कल शाम तक कोई बयान नहीं आया उस पर। कल शाम को धीरे से आपका जयराम रमेश का आया और वो बयान आया भी तो उसमें kintu और prantu के साथ आया। उसी तरह से शशि थरूर जो है, उससे उनके जो Congress की सरकार थी उसमें विदेश मंत्री रहे, ठीक है, उन्होंने भी जो, उनका भी जो स्टेटमेंट आया वो उसमें भी kintu और prantu के साथ ही आया, ठीक है। तो वो स्ट्रेट Congress वाले स्ट्रेट फेस से Hamas की जो aatankwadi गतिविधियां हैं, जिस तरह से उन्होंने निहत्थे औरतें, बच्चों, आदमी को आ, मारा, ठीक है, औरतों का रेप किया, उनके उनके उनको क्या एग्जैक्ट ट्रॉफी की तरह नंगी आ, उनको घुमाया, ठीक है। आ, तो ये सारी चीज़ें जितनी भी हैं, जिस तरह से, तो Congress ने उसका जो है आ, कोई भी खंड, क्या बोलते हैं, कोई भी निंदा नहीं की है। तो ये पूरा का पूरा जो है muslim वोट बैंक को ध्यान में रखकर किया गया है, ठीक है। और Congress जो है 2024 में एक प्रमुख अपोजिशन पार्टी के रूप में उभरना चाहती है और उसके लिए Congress को मुस्लिम वोटों का एक मुश्त जो है वोट्स उनको चाहिए, ठीक है। और ये जो ये जो अपॉर्चुनिटी है इसको Congress जो है आ, मिस नहीं करना चाहती थी। और इसीलिए जो आप बयान देखिए, आज जो उनका ऑफिशियल बयान भी आ गया है Congress का, उन्होंने वो सीधे के सीधे Congress जो है आपको पैलेस्टीन और जो Hamas की जो गतिविधियां हैं, पैलेस्टीन का सीधा सपोर्ट किया गया है और इनडायरेक्टली उन्होंने Hamas का सपोर्ट किया है, ठीक है। जो आपने टीवी और जो इतनी आप सोशल मीडिया चैनल्स पे आपने देखे होंगे किस तरह से, किस बर्बरता से Hamas के आतंकवादियों ने या फिर Hamas के फ्रीडम फाइटर्स ने, सो कॉल्ड फ्रीडम फाइटर्स जो आप कह रहे हैं वहाँ पे, उन्होंने जिस तरह से लोग, औरतों, बच्चों, ठीक है, निहत्थे आदमी, निहत्थे जो आदमी, इन लोगों पे जिस तरह से अत्याचार किए हैं वहाँ पे, ठीक है, जिस तरह से <clears throat> वो किसी भी तरह से उसका ऐसा है, कोई भी व्यक्ति सही सेंस में उसकी निंदा ज़रूर करेगा, ठीक है। और Congress जो है हमेशा हमेशा से अपनी आइडियोलॉजी और देश के हितों के साथ Congress ने उस क्या बोलते हैं उसको <clears throat> उसके साथ जो है समझौता किया है। आपको रीज़न बताता हूँ। देखिए, Congress इनडायरेक्टली और directly People's Front of India जो एक रेडिकल इस्लामिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है और अब तो अब उसे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन भी घोषित कर दिया गया है, उसका उन्होंने Karnataka में जो इलेक्शंस हुए थे, ठीक है, उसमें इनडायरेक्टली या फिर डायरेक्टली बोलिए जैसे भी उन लोगों ने उनका साथ लिया था, ठीक है। आप उसके बाद फिर केरला में भी मतलब जहाँ जहाँ पे उनका लग रहा था कि पीएफआई के साथ होने से उनको फ़ायदा होगा, वो उन्होंने उनका साथ वहाँ पे लिया। नेशनल इश्यूज पे भी जब वो सरकार में थी तो उनका एक अलग रुख रहा, सरकार के बाहर गई तो उन्हीं अर्बन नक्सल नक्सल्स का साथ देने लगे जिनको उन्होंने खुद जेल में डाला था, या फिर जब उनकी सरकार थी तो उस समय जो इंटेलिजेंस एजेंसीज की जो रिपोर्ट्स आई थी और जिस पे उन्होंने कार्रवाई की थी उसको दरकिनार करके वो नेक्स्ट अर्बन नक्सल्स या फिर नक्सलाइट्स के साथ में गए वोटों के लिए। अगेन वहाँ पे फिर से देखने की बात है, ठीक है। उसके बाद अगेन क्या बोलते हैं, डायरेक्टली इनडायरेक्टली पाकिस्तान का भी साथ उन्होंने लिया। उनका आप मणिशंकर का आप जो उनके जो नेता थे वो जब पाकिस्तान में गए थे तो उन्होंने कहा था कि हमें आपका साथ चाहिए होगा मोदी को सत्ता से बाहर निकालने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे भी शायद उन्हें लग रहा था कि अगर हम ऐसा अच्छा ऐसा करेंगे तो उन्हें उनके नंबर ऑफ वोट्स बढ़ेंगे या फिर उन्हें इंटरनेशनल सपोर्ट मिलेगा, क्योंकि एक इकोसिस्टम बना हुआ है और वहाँ से उसका फ़ायदा उन्हें मिलने की चांसेस थी, ठीक है। उसके बाद आप कश्मीर में देख लीजिए स्टोन पेल्टर्स और जो अलगाववादी हैं, ठीक है, तो उतना कड़ा रुख कभी भी उन्होंने नहीं उसके उनके साथ निभाया, ठीक है। तो खालिस्तानियों का ही आप ले लीजिए, खालिस्तानी अगर उसका इतिहास देखेंगे तो आप कहीं ना कहीं पाएंगे कि भाई Congress का उसमें काफ़ी बड़ा रहा हाथ रहा है, ठीक है। आप भिंडरावाला को खड़ा करने में बेसिकली वो अकालियों का जो इन्फ्लुएंस था पंजाब पॉलिटिक्स में उसको कम करना चाहते थे और उसके लिए धीरे से उन्होंने भिंडरावाला को खड़ा किया। और जब वही भिंडरावाला जब जो है पलट कर आया, ठीक है, और फिर और ज़्यादा पावरफुल हो गया तो खालिस्तानी मूवमेंट के रूप में बन गया। तो Congress hardam से देश के हितों के साथ में खिलवाड़ करती आई है वोट्स के लिए। और अभी जो देखिए Bharat sarkar का जो रुख है वो अलग, वो एक रुख है, ठीक है, और Congress एक प्रमुख पार्टी होकर, अपोजिशन की पार्टी होकर वो एकदम अलग रुख लेती है, तो वो कहीं ना कहीं दिखाता है कि कुछ ना कुछ उनकी मजबूरियां Congress की रही या फिर रही रही हैं या फिर और उनके आगे भी बनी रहेंगी वो मजबूरियां। तो मैं तो यही कहूँगा कि Congress को थोड़ा सा देखना चाहिए कि सरकार की क्या नीतियां हैं, खासकर विदेश मामलों में तो कम से कम ये चीज़ रखना ही चाहिए।
तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। मैं जहाँ तक मेरा व्यू था ये Congress का जो रुख है उसके पीछे, उनका जो रुख है उसके पीछे कारण क्या है और उनका टारगेट क्या है और उन्हें क्यों लग रहा है कि ये उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, आगे मिलते हैं, फिर मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।